नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया की बात में। मैं अभिसार शर्मा और इस कार्यक्रम में मेरे साथ हैं भाषा और उर्मिलेश। और आज तीन मुद्दों पर हम चर्चा करने जा रहे हैं। ऑल्ट न्यूज के फैक्ट चेकर Mohammad Zubair को शर्तों के साथ पांच दिनों के लिए अंतरिम बेल मिली। हम आज चर्चा करेंगे इस मामले के दोहरे मापदंड की। मुद्दा नंबर दो, भारतीय जनता पार्टी के कई कार्यकर्ताओं के जुड़ रहे हैं आतंकवाद के साथ रिश्ते, मीडिया इसकी चर्चा करने से क्यों डरती है? और मुद्दा नंबर तीन, शिवसेना ने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है। Eknath Shinde को जो बहुमत हासिल हुआ है, जिस तरह से बहुमत हासिल हुआ है, उसे चुनौती देने के लिए ग्यारह तारीख को इसकी सुनवाई होने वाली है। इसकी राजनीति क्या है दोस्तों? मगर सबसे पहले बात Mohammad Zubair की। आज दो खबरें सामने उभर कर आई। Mohammad Zubair को अंतरिम बेल मिल गई है शर्तों के साथ, वो भी सीतापुर मामले में। पांच दिनों के लिए अंतरिम बेल है। वहीं दूसरी तरफ जी न्यूज के एंकर Rohit Ranjan को पर भी सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया है, जिसमें कहा गया है कि पुलिस, छत्तीसगढ़ पुलिस उन पर कोई कार्रवाई नहीं करेगी, किसी तरह का कोई कोअर्सिव एक्शन नहीं होगा और त्वरित यह फैसला सुप्रीम कोर्ट का आ गया है। मगर जुबैर के लिए ढेरों शर्तें हैं। ये दोहरे मापदंड क्यों, उसकी हम बात करेंगे। क्या है इस खबर का पंच, सबसे पहले उर्मिलेश बताएंगे।
अभिसार, मैं माननीय सुप्रीम कोर्ट के दोनों जो जजमेंट हैं उनको पढ़ना बाकी है क्योंकि आ, हमने पूरा पढ़ा नहीं है, लेकिन जो ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है उसके रोशनी में मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि बहुत चकित करने वाले फैसले हैं और माननीय सुप्रीम कोर्ट ने क्या सोचकर क्या किस आ, आ, किस तरह से इन चीज़ों को सामने रखा है, मैं इसको फिर से पढ़ना पड़ेगा।
क्या है इस खबर का पंच, आइए सीधे रुख करते हैं भाषा का।
अभिसार, मेरा बिल्कुल साफ मानना है कि ये जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है और इससे पहले भी, क्योंकि पूरा मामला इससे पहले का है, ये टेस्ट केस है बेसिकली जुबैर का जो पूरा मामला है, ये जुबैर नहीं, पत्रकारिता कटघरे में खड़ी की गई है, अभिव्यक्ति की आजादी कटघरे में खड़ी की गई है और एक बात स्थापित हो गई कि एक विधान एक कानून नहीं है, यहाँ पे अलग-अलग ढंग से, दो ढंग से कानून चल रहे हैं, दो लोगों के लिए अलग-अलग ढंग से सुप्रीम कोर्ट इंटरवेंशन कर रहा है और यह बहुत शर्म और चिंता का विषय है। अभिसार, आपका क्या पंच है इस पर?
देखिए, चाहे देश की न्यायिक प्रक्रिया हो, चाहे मीडिया हो, चाहे पुलिस हो, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो, उनके रुख में कोई बदलाव नहीं है दोस्तों, सब एक सुर में बात कर रहे हैं। और यह इंसाफ की निगाह से एक बहुत ही चिंताजनक बात है। ऐसे में इंसाफ के प्रति लोगों का कितना विश्वास रहेगा वो इससे पता चलता है। और यह है इस खबर पर मेरा पंच। तो चलिए इस खबर को आगे बढ़ाते हैं। आ, सबसे पहले मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि जब यह जिरह चल रही थी तब ज़ुबैर के जो वकील थे Colin Gonsalves, वो ये कह रहे थे कि Mohammad Zubair ने जो ट्वीट किया है उस ट्वीट के अंतर्गत वो समाज के अंदर जो नफरत फैलाने वाले, खासकर धर्म का चोगा पहने लोगों के खिलाफ था। उन्होंने यह भी कहा था कि Mohammad Zubair का जो ट्वीट है वो दरअसल सही मायनों में देश के धर्म निरपेक्ष मूल्यों को जो है बचाए रखता है। अजीबोगरीब बात यहां पर यह थी उर्मिलेश जी की जो सरकार की तरफ से नुमाइंदे थे उन्होंने कहा कि इस तरह के भाषण से समाज के अंदर दंगे जैसा माहौल हो गया और आप बचा किसे रहे हैं? वो Bajrang Muni जो कि महिलाओं के बारे में बलात्कार करने की टिप्पणी करता है। आप बचा किसे कर रहे हैं? Yati Narsinghananda सरस्वती, जिससे आपने खुद गिरफ्तार किया था। तो यह तो सरकार के पक्ष का रवैया बहुत अजीबोगरीब है, कल्पना से भी विचित्र।
अभिसार देखो, माननीय सुप्रीम कोर्ट के आज के जो ऑब्जर्वेशंस हैं या फैसला जो भी है उस पर कमेंट किए बगैर मैं निजी तौर पे एक पत्रकार के तौर पे मानता हूं कि ज़ुबैर, Mohammad Zubair के विरुद्ध कोई मामला नहीं बनता। मेरा ये मानना है कि किसी भी लोकतांत्रिक देश में जो संविधान से जुड़ा देश है, संविधान के प्रति जिसका कमिटमेंट है, उसे ज़ुबैर जैसे पत्रकार के विरुद्ध एफआईआर भी वहां नहीं होनी चाहिए थी। यह एफआईआर बिल्कुल इसको वजूद में नहीं आना चाहिए था, पहली बात।
हम्म
दूसरी बात, जहां तक ज़ुबैर के वे इश्यूज जिनके आधार पर उनके खिलाफ एफआईआर किया गया है, मेरा मानना है, बिल्कुल मैं उनके वकील से सहमत हूं, खासकर उत्तर प्रदेश वाली केस के मामले में, कि वो नफरत के जो दूत हैं, तो नफरत के दूतों के खिलाफ बोलने वाले एक पत्रकार को, एक टिप्पणीकार को आप कैसे नफरती कह सकते हैं? कैसे उसको कह सकते हैं कि उनका इंटेंशन समाज को विभाजित करने का है, किसी की धार्मिक भावना को आहत करने का है? ये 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 भावना आहत होने वाला जो पूरा का पूरा मामला है वो बहुत ही विचित्र है।
जी।
और दूसरी बात कि जो दूसरा एफआईआर उनके खिलाफ जो है, जिस जो दिल्ली केस जिसको कहा जाता है, वो आप जानते हैं कि एक पुराने ज़माने की फिल्म, बहुत पहले की फिल्म है, और उस फिल्म के दृश्य को सामने रखकर वो एफआईआर कर, अरे एक कमेंट करते हैं, वो कमेंट की भाषा पर कोई सवाल उठा सकता है, लेकिन क्या वो मेल, मेल, मेलाफाइड है, क्या उसका इंटेंशन डेलिबरेट है, क्या
हम्म हम्म हम्म। क्या उससे समाज में दंगे फैल रहे हैं?
एग्जैक्टली, तो मुझे लगता है कि जो भी इस तरह के उनके अंदर मकसद खोज रहा है, उसका इरादा, उसका मकसद स्वयं दूषित है।
जी। भाषा, मैं आपके पास यहां पर आना चाहूंगा और मैं आपसे सवाल पूछना चाहूंगा। एक तरफ Mohammad Zubair है, 2018 का एक ट्वीट, मगर दूसरी तरफ जी न्यूज का एंकर जिसे राहत दी है सुप्रीम कोर्ट ने, उसने तो अपने गुनाह को कबूला और यह अपने आप में बहुत ही वाहियात कार्यक्रम किया गया था जिसमें आपने Rahul Gandhi के बारे में एक झूठी खबर का प्रचार प्रसार किया था, उस पर निशाना साधा। हालांकि मैं खुद इस बात के खिलाफ हूं कि पुलिस गिरफ्तार करने पहुंच गई, मुझे लगता है एक कानूनी प्रक्रिया चलनी चाहिए थी, मगर यहां पर कितनी त्वरित जो है यहां पर उन्हें राहत मिली और दूसरी तरफ Mohammad Zubair अब भी हिरासत में है और वो भी शर्तों के साथ उसे बेल मिल रही है। ये जो दोहरे मापदंड हैं वो काफी चिंतित करने वाला है।
जी अभिसार, ये जो दोहरे मापदंड है ये बता रहा है कि जुबैर के खिलाफ बदले की कार्रवाई में सिस्टम उतरा हुआ है। क्योंकि हम जब जुबैर की बात कर रहे हैं, हमें याद रखना चाहिए कि Nupur Sharma जो भाजपा की इतनी बड़ी प्रवक्ता थी, उस उन्होंने जो कमेंट किया, उस कमेंट के बाद दूसरे प्रवक्ता ने कमेंट किया, मोहम्मद साहब के खिलाफ कमेंट किया, नफरती एजेंडा सामने रखा, उसे जिस तरह से Mohammad Zubair ने एक मुकाम तक पहुंचाया कि ये सारा जो नफरत का खेल है, खुलेआम जो नफरत का खेल है, इस पे रोक लगनी चाहिए। और हमें, आपको और हमारे दर्शकों को नहीं भूलना चाहिए कि पहली बार हुआ कि पंद्रह देश इस मुद्दे पर सामने आए और शायद जुबैर आज सलाखों के पीछे जो है उसकी बहुत बड़ी वजह है कि वो सच को पूरी बेबाकी के साथ सबके सामने ला रहे थे। जो नफरत का पूरा एक भ्रम जाल फैला हुआ है, गलत वीडियोस हैं। और यहाँ मैं कहूंगी एक बात जिससे अपनी बात मैं खत्म करूंगी इस पे, मेरी भावनाएं आहत हुई जब मैंने सुना Yati Narsinghananda को, जब मैंने सुना Bajrang Muni को, बतौर महिला, बतौर Indian citizen I feel assaulted कि एक आदमी खुले आम कैसे किसी महिला को, चाहे वो भाजपा की नेता हो चाहे कोई हो, किसी महिला के खिलाफ इतनी घिनौनी अभद्र भाषा का इस्तेमाल करने वाले लोग आजाद घूम रहे हैं।
हम्म।
और यह सच हमारे और आप तक पहुंचाने वाले लोग अगर सलाखों के पीछे हैं, उनके ऊपर केस है, तो मुझे लगता है कि तमाम महिलाओं के लिए बहुत खतरनाक बात है। बाकी के लिए तो है ही भारतीय लोकतंत्र के लिए, लेकिन इंडियन वुमेन के ऊपर जो असॉल्ट करने के लिए एग्रेसिव फासिस्ट विचारधारा हावी है, वो दरअसल पावर पा रही है जुबैर को निशाने पर लेकर।
हम्म। जी।
तो ये एक बहुत बड़ा संकट
और जो दोहरे मापदंड मुझे यहाँ पर देते हैं कि अब तक नुपुर के खिलाफ, नुपुर के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया गया है, नुपुर से पूछताछ नहीं हुई है। और मैं आपको यह बता दूं कि सवाल सिर्फ Nupur Sharma का नहीं है, नवीन कुमार जिंदल जिन्होंने इस बात को Twitter पर दोहराया, और अभी भी खबर मिली है भारतीय जनता पार्टी, पार्टी का जो आईटी सेल का एक, एक प्रमुख है हरियाणा में, उसे भी पार्टी ने निकाल दिया, जिसका नाम शायद अरुण यादव है। यानी कि पॉलिटिकल पार्टी एक तरफ तो एक्शन लेती है उर्मिलेश जी, और दूसरी तरफ आप जो व्यक्ति उसे एक्सपोज कर रहा है उस पर इस तरह की कठोर कार्रवाई, और Nupur Sharma से अब तक पूछताछ तक नहीं।
अभिसार, सच ये है कि पिछले कुछ वर्षों से अपने देश में जो संवैधानिक संस्थाएं हैं, सिर्फ प्रशासनिक लोकतांत्रिक संस्थाएं नहीं, आप आप इस फर्क को अपने आपके दर्शक भी जरूर समझेंगे।
हम्म हम्म
हमारे यहाँ कुछ प्रशासनिक संस्थाएं हैं, कुछ लोकतांत्रिक संस्थाएं हैं और कुछ संवैधानिक संस्थाएं हैं।
हम्म
अब तक इस मुल्क में संवैधानिक संस्थाओं का इस तरह से पर्दाफाश नहीं हुआ था कि एक ही तरह के मसलों पर अलग-अलग मापदंड अपनाएं, लेकिन इस मामले में इस तरह के जो मामले सामने आ रहे हैं उसमें लगातार पर्दाफाश हो रहा है।
हम्म
ये अपने मुल्क के लिए बहुत ही संगीन है, बहुत ही खतरनाक है। और आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने पिछली बार जिसकी बड़ी चर्चा हुई, हालांकि मैं उस फैसले से बहुत संतुष्ट नहीं था, एक, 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 एक जर्नलिस्ट के तौर पे जो माननीय सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया था, खासकर Nupur Sharma के बारे में, और Nupur Sharma को इतना ज़्यादा उस ऑब्जर्वेशन में कमेंट किया गया, फैसला कुछ नहीं आया सिवाय इसके कि आप अपना एफआईआर, अपना, अपना, अपनी अपील वापस ले लीजिए, लेकिन फैसला क्या हुआ?
हम्म हम्म जी। हम्म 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 हम्म
कुछ भी नहीं हुआ। और आज तक उनके खिलाफ कोई कार्रवाई देश के किसी भी अदालत में किस
नहीं, और यही नहीं, और यही नहीं उर्मिलेश जी, सुप्रीम कोर्ट के जो जज थे ज, जस्टिस Surya Kant, उनके खिलाफ जो अश्लील प्रोपेगेंडा चलाया गया।
उनके खिलाफ एग्जैक्टली।
इसका एक दूसरा पहलू है भाषा, Twitter जो है मोदी सरकार को अदालत घसीट के ले गई है, क्योंकि मोदी सरकार यह मांग कर रही है कि कई ट्वीट्स को डिलीट किया जाए। Twitter कह रहा है भाई अगर हम डिलीट करेंगे तो यह आजादी की अभिव्यक्ति पर हमला है। Twitter यह भी कह रहा है कि इसके जरिए विपक्ष के नेताओं पर टारगेट साधना और खुलेआम मोदी सरकार जो है इसे औपचारिक तौर पर एक सोशल मीडिया जायंट पर दबाव भी एक तरह से बना रही है भाषा।
मुझे लगता है कि आज के दौर में जो आपने कहा अभिसार, और बिल्कुल साफ है कि पूरी बेशर्मी के साथ दबाव, मतलब जिसे कहते हैं ना कि आप चोरी करिए, गुंडागर्दी करिए, तो पहले आप थोड़ा सा संकोच में रहते थे।
हम्म।
अब आज की तारीख में अगर आप इंडियन स्टेट को देखिए, मोदी सरकार को देखिए, तो पूरी बेशर्मी के साथ डंडा लेकर गुंडागर्दी पर उतारू सरकार दिखाई दे रही है कि आप Twitter को हड़का रहे हैं, आप तमाम उन लोगों को हड़का रहे हैं जो सच और अमन चैन, क्योंकि यहाँ देखिए सबसे बड़ी बात है कि तमाम लोग जो आज सलाखों के पीछे घसीटे जा रहे हैं, जिनको ट्रोल आर्मी पीछे पड़ी हुई है, ये सब लोग क्या चाहते हैं कि देश में अमन चैन रहे।
हम्म। हम्म।
हम आप ये चर्चा करें कि जून में एक करोड़ से अधिक नौकरियां गईं, लेकिन उसके बजाय सारा का सारा माहौल ऐसा बना दिया गया है कि बस नफरत फैले और नफरत पर चेक लगाने के लिए हमें और आपको बोलने से पहले सच जो बोलना है हमें बतौर मीडिया, बतौर पत्रकार जो जुबैर काम कर रहे हैं, जुबैर जैसे लोग जो काम कर रहे हैं, उन सबके ऊपर खौफ तारी हो जाए, एक डर हो जाए कि अगर हमने बोला तो हमारा हाल होगा और कोई बचाने वाला नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
यहाँ देखिए ये मिसाल बहुत बड़ी है। वो ये एस्टेब्लिश करना चाहते हैं कि अगर आपने हमारे खिलाफ बोला तो आपको बचाने के लिए कोई नहीं होगा।
जी भाषा,
ये एक बहुत खतरनाक नजीर, बहुत खतरनाक प्रेसिडेंस जिसपे सुप्रीम कोर्ट मुहर पर मुहर लगाता जा रहा है कि एक सुप्रीम कोर्ट का जज कह रहा है लेकिन कुछ नहीं होता।
बिल्कुल, चलिए।
मतलब मजाक है कि आप जुबैर को तो पीछे कर देते हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के जज के ऊपर जब लोग आरोप लगा रहे हैं, इतनी अभद्र भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं, वो दया में बात कर रहे हैं। आप तो मिलॉर्ड हैं, आप तो तमाम लोगों के खिलाफ चुटकियों में फैसला देते रहे हैं।
हम्म।
तो ये जो दिखाई दे रहा है, और आज देखिए जिस तरह से जी न्यूज को मिला, हम और आप देख रहे हैं पांच मिनट के अंदर आ भी जाता है कि भाई आप कोई एक्शन नहीं ले सकते कुछ।
हम्म। जी।
ये जो दोहरा मापदंड है, मुझे लगता है ये भारतीय लोकतंत्र में पहली बार इतनी नंगे फॉर्म में खुलकर सामने आया है।
आ, वैसे जिस तरह से जस्टिस Surya Kant के खिलाफ टिप्पणियां की गई थीं, ये टिप्पणियां भारतीय जनता पार्टी के प्रचार तंत्र के कई नामचीन बदनाम चेहरों ने की थी। इनमें से कुछ वाहियात वेबसाइट्स थीं जो भारतीय जनता पार्टी की मदद से चलती हैं। सीधी सी बात है, जब मोदी सरकार Twitter को फरमान भेजती है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म Twitter को फरमान भेजती है कि इन हैंडल्स को हटाया जाए, क्या आपने कभी भी भड़काऊ बयान देने वाले उन सोशल मीडिया हैंडल्स पर कार्रवाई की है? आपका एक्शन हमेशा समाज के अंदर अराजकता फैलाने वाले लोगों के पक्ष में दिखाई देता है, जो अपने आप में कितना शर्मनाक है। और आज इंडिया की बात का दूसरा मुद्दा है, देखिए, चाहे जम्मू के अंदर जो आतंकवादी पकड़ा जाता है या फिर उदयपुर के अंदर जब आतंकवादी जो हैं कन्हैया लाल को मौत के घाट उतार देते हैं, दोनों ही मामलों में जो समानता यह है कि जो आतंकवादी हैं या जो कथित आतंकवादी हैं वो एक अरसे से भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए थे। अब इसका अर्थ यह नहीं कि इन आतंकवादी घटनाओं के पीछे भाजपा है, नहीं, मगर मैं कुछ और कहना चाहता हूं। क्या इसकी कहीं चर्चा होती है? क्या है इस खबर का पंच? उर्मिलेश बताएं।
देखिए, आश्चर्यजनक ये है अभिसार कि हमारे देश के मुख्य धारा मीडिया में भारतीय जनता पार्टी के इस तरह के जो मसले आते हैं, ये जो कनेक्ट कनेक्शन जो आता है इस तरह के एलिमेंट्स के साथ, कभी कोई चर्चा नहीं होती। मतलब आज की बात नहीं है, आप पीछे आठ साल से देख लीजिए, बल्कि मैं तो कहता हूं कि जब BJP सत्ता में नहीं थी तब भी चर्चा नहीं होती थी, तब भी नहीं होती थी। तो भारतीय जनता पार्टी या संघ परिवार का इस तरह का एक दबदबा इंडियन मेन स्ट्रीम मीडिया में, खासकर हिंदी चैनलों में रहा है, जो आज भी दिखाई देता है, हिंदी अखबारों में भी रहा है। तो ये ये अनायास नहीं है।
जी,
बिल्कुल आखिर में मैं ये कहूँगा कि इन चीज़ों का इन्वेस्टिगेशन, इन चीज़ों के बारे में पड़ताल वाकई इस मुल्क में हो ही नहीं सकती, क्योंकि कोई इसके लिए तैयार नहीं है।
क्या है इस खबर का पंच, भाषा बताएं।
देखिए, मेरा मानना है कि अभिसार उदयपुर की घटना हो या जम्मू की जो जम्मू कश्मीर की जो घटना है, इसमें कम से कम आज की तारीख में आपके पास, हमारे पास, मीडिया के पास फोटोज हैं, वीडियोज हैं जो लिंक एस्टैब्लिश कर रहे हैं, और उसके बाद इस पर चर्चा ना होना, उस पर बवाल ना कटना, बड़ा मुद्दा ना बनना मीडिया में, यह दिखाता है कि मीडिया किस तरफ खड़ा है। एक बार और जो कॉर्पोरेट मीडिया है वो स्टैंड एक्सपोज है, उसका रवैया रुख पता चला। हालांकि इसमें मीडिया का एक हिस्सा आ, सामने आया कम से कम उदयपुर वाले में, क्योंकि इतनी चीजें थी तो मामला बिल्कुल साफ है कि ये जो लिंक्स हैं ये बहुत कुछ कह रहे हैं कि नफरत कौन कर रहा है। अभिसार, कैसे देख रहे हैं आप इस खबर को?
देखिए, मेरा यह मानना है इस खबर पर मेरा पंच यह है कि चाहे इस देश का मीडिया हो, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो, जो लोग राष्ट्रवाद के नाम पर टीआरपीज हासिल करते हैं, वोट्स हासिल करते हैं, इनका राष्ट्रवाद पूरी तरह से नकली है। इनके राष्ट्रवाद पर शर्तें लागू हैं। आपने अक्सर जो प्रोडक्ट्स होते हैं ना, उनके नीचे बहुत हल्का सा लिखा होता है टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाई। इनके राष्ट्रवाद पर भी शर्तें लागू हैं। इनमें हिम्मत नहीं होती है कई जगहों पर सवाल उठाने की। मगर जैसे मैं अक्सर कहता हूं, कल्पना कीजिए अगर उन आतंकवादियों या उन कथित आतंकवादियों के साथ विपक्ष का कोई नेता दिखाई देता, तब कितना बवाल होता। आ, सबसे पहले मैं उर्मिलेश जी आपके पास आना चाहूंगा। जैसे मैंने कहा, राष्ट्रवाद मगर शर्तें लागू, और कुछ दिनों के बाद जो ये खूबसूरत लफ्ज है राष्ट्रवाद, इसे बर्बाद करने में मीडिया और भाजपा कोई कसर नहीं छोड़ रही है।
बिल्कुल, और राष्ट्रवाद हमारे यहाँ बहुत ही नकली एक एक ऐसा एक, एक ऐसी नकली धारणा है जिसको आप कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। जो जो देश को कमज़ोर करे, जो देश की अर्थव्यवस्था का समूल नाश करे, जो भाईचारा ख़त्म करे, जो हमारी जो कंपनियां हैं सर, सरकारी, जो उनको आनन फानन में औन औने पौने दाम में बेच दे, जो बिल्कुल डिस्ट्रॉय कर दे बड़े बड़े पब्लिक सेक्टर्स को।
यानी भाजपा ब्रांड राष्ट्रवाद आप कह रहे हैं।
तो ये कहाँ से राष्ट्रवाद है? राष्ट्रवाद का जो हमारे लिए मतलब है, आम आदमी के लिए मतलब है कि जो राष्ट्र की संपत्ति का विस्तार करे, जो राष्ट्र में रोजगार बढ़ाए, जो लोगों को खुशहाली दे, जो यूरोप के मुल्कों की तरह हमको ले जाए।
हम्म।
अगर हम, अगर राष्ट्रवाद आपका बहुत महान है तो आप हमें खूबसूरत मुल्क बनाइए, डेमोक्रेसी हमको दीजिए, लोग खुश रहें।
हम्म। ठीक है। हम्म।
यहाँ तो ठीक से अस्पताल नहीं मिलता, स्कूल नहीं मिलता, कौन सा राष्ट्रवाद?
हम्म।
मारकाट राष्ट्रवाद है, नफरत फैलाना राष्ट्रवाद है।
हम्म।
तो ये सब नकली है, लेकिन मीडिया के बदौलत ये सब शब्द चल रहे हैं, गुब्बारे की तरह उड़ रहे हैं आसमान में और लोग मजे में।
बिल्कुल। हम्म। भाषा, अभी आपको याद होगा हाल ही में भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी हुई थी हैदराबाद में। भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेता जो हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। भाषा, आप जानते हैं उस, उन तमाम प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में मेरे ख्याल से किसी भी पत्रकार ने यह सवाल तक नहीं पूछा कि वो जो टेरर लिंक्स जिसकी बात आ रही है वो क्यों। कम से कम भारतीय जनता पार्टी को उस मुद्दे पर स्पष्टीकरण को लेकर सवाल तो किए जाने थे, वो सवाल तक नहीं किए गए। इतनी नतमस्तक है ये मीडिया, इतनी डरी हुई है ये मीडिया।
और देखिए वो भी हैरानी की बात तब है कि उस जगह से जहां से मोदी जी ऐलान करते हैं कि भाजपा को स्नेह यात्रा निकालनी चाहिए, तो जब वो ऐलान कर रहे हैं और जब उसके इर्द गिर्द खबरें मीडिया चला रहा है, तब भी ये एक सवाल टेरर लिंक्स पर, और सिर्फ टेरर लिंक्स पे ही नहीं, जिस तरह से पूरी जगह जो उनके, आप एक प्रेस कॉन्फ्रेंस याद करिए जहां पे Nupur Sharma पे सवाल उठा हो, जहां पे अभी जो बयान रिपीट हुआ है उस पर सवाल उठा हो, तो एक तरह से एक बात साफ है जो हमने देखा है, चाहे सोशल मीडिया हो चाहे बाकी जगह हो, जो कॉर्पोरेट मीडिया है, इसके तमाम एडिटर्स, तमाम एंकर वही ट्वीट भी करते हैं जो हेडक्वार्टर से आता है। और इसकी अनगिनत मिसालें हम सब देश दुनिया को दिखा चुके हैं कि कैसे कट पेस्ट करके ट्वीट आते हैं और वो चलाते हैं।
बिल्कुल।
ऐसे लोग निश्चित तौर पे ना सवाल पूछने की रीढ़ रखते हैं, ना मादा रखते हैं, और उनके दिमाग में यह है कि वो और कैसे बेहतर भाजपा के स्पोक्स पर्सन हो जाएं।
जी भाषा।
अब आप देखिए तमाम एंकर्स वो हैं जो उनको वो तक नहीं बोल पाते जो एंकर्स बोलते हैं, मतलब एंकर से आगे बढ़ के भूमिका में तमाम लोग दिखाई देते हैं, प्रवक्ता से बढ़कर।
हम्म।
तो ये एक
देखिए इसकी इसकी
मैं मैं आप
स्थिति इस समय मीडिया
वजह अभिसार,
हाँ हाँ
की है।
मैं एक एक सेकंड, की वजह सिर्फ ये नहीं है कि पत्रकार बोलना नहीं चाहता।
हाँ।
पत्रकारों का एक हिस्सा मैं मानता हूं मेन स्ट्रीम मीडिया में भी, यहां तक कि टेलीविजन में भी, वो वाकई जर्नलिज्म करना चाहता है, एक हिस्सा।
हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन दरअसल जर्नलिज्म करने देने के लिए कोई वहां माहौल नहीं है। उसकी वजह है कि पूरे के पूरे जो मीडिया समूह हैं, कारपोरेट जो हाउसेज हैं, जो उनके मालिकान हैं, वो मुनाफे के धंधे में हैं। वो इतने ज़बरदस्त उनको मुनाफा है विज्ञापनों से, सरकारी विज्ञापनों से।
हम्म। ठीक है।
और दूसरी बात, अदृश्य मुनाफा, अदृश्य मुनाफा जिसका कोई हिसाब किताब नहीं है।
हम्म। हम्म।
आज अखबार के पहले पेज पर खबर है कि टाइम्स ऑफ इंडिया का जो बड़ा समूह इस देश का है, सबसे बड़ा समूह, ईडी का उनके पास भी ईडी ने दस्तक दे दी, उनके टॉप ऑफिशियल्स को ईडी ने बुलाया है।
हम्म।
अब मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि टाइम्स नाउ आपके पास है, आपके पास इतने बड़े बड़े अखबार हैं, इतनी सेवा आपकी है, लेकिन इतनी सेवाओं के बावजूद भी ईडी क्यों चला गया?
हम्म। हम्म।
तो पता ये चला है कि हाल के दिनों में एक आध खबरें अंग्रेजी में ऐसी छप गई जिससे लोगों को नाराजगी है, सत्ता को नाराजगी है, तो ईडी चली गई उनके पास।
हम्म। बिल्कुल इस तरह से भारतीय जनता पार्टी मीडिया हाउसेस पर दबाव बनाती है। और इंडिया की बात में हमारा जो तीसरा मुद्दा है वो है शिवसेना के वजूद की लड़ाई। जी हां, शिवसेना में जैसे कि आप जानते हैं Eknath Shinde ने जो है मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली, मगर उससे पता पहले आपको याद होगा ड्रामा कितना हुआ। पहले खबर आ रही थी कि Devendra Fadnavis जो है वो मुख्यमंत्री बनेंगे, मगर फिर पासा पलट गया और अब शिवसेना अपने वजूद की लड़ाई लड़ रही है। वो सुप्रीम कोर्ट भी पहुंची है, 11 जुलाई को उसकी सुनवाई हो रही है। उसने चुनौती दी है जो विश्वास प्रस्ताव हुआ आ, सदन के अंदर उसको लेकर, और बतौर स्पीकर Rahul Narwekar का जो चुनाव हुआ उसे भी उन्होंने चुनौती दी है। क्या है इस खबर का पंच, उर्मिलेश बताएं।
अब सर देखो, मेजॉरिटी उनकी विधानसभा में है, इसमें कोई दो राय नहीं है, Eknath Shinde ग्रुप की, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन मुश्किल यह है कि भारत का जो दल बदल विरोधी विधेयक है उसमें उसमें जो संशोधन जो बाद में किए गए थे और खासकर 2003 के संशोधन, तो उसमें जो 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 पहलू हैं, जो उसमें जो उसके प्रावधान हैं, उसमें संगठन यानी दल का जो अध्यक्ष है, दल की जो समितियां हैं, उनका बहुत महत्व है और इसलिए ये मुद्दा अभी भी ओपन है, इतना आसान नहीं है इसको फॉर्मलाइज करना।
हम्म, क्या है इस खबर का पंच, भाषा बताएं।
देखिए, संक्षेप में खबर सिर्फ ये है कि भाजपा चाहती थी कि शिवसेना खत्म हो, जिसमें वो एक हद तक सक्सेसफुल हुई। उसका जिस तरह से उसने खरीद फरोख्त की है, जिस तरह से सरकार बनवाई है, एजेंडा उसका साफ है, हिंदुत्व का चेहरा सिर्फ और सिर्फ भाजपा होगी। और अगर शिवसेना के उद्धव ने जिस तरह से टक्कर दी थी, सरकार चलाई थी, उसमें रिवेंज के मोड में जाके उसे ध्वस्त किया गया ताकि सिर्फ और सिर्फ भाजपा ही दिखाई दे।
देखिए, मेरा पंच यह है कि बिल्कुल भाषा ने जो बात कही बहुत वाजिब बात कही कि शिवसेना को खत्म करना ये मकसद है, मगर मुझे लगता है कि जमीनी स्तर पर जाके पता चलेगा। आपको याद है अभी हाल में ठाणे की जो पूरी म्यूनिसिपैलिटी है उसमें से अड़सठ में से शायद सड़सठ पार्षद Eknath Shinde के साथ है। मगर क्या मुंबई में भी ऐसा होगा? क्या उन तमाम इलाकों में भी होगा जहां शिवसेना का वजूद, उनका वर्चस्व रहा है? यह तब पता चलेगा जब चुनाव होंगे और तब जाके पता चलेगा कि असली शिवसेना किसके साथ है, Uddhav Thackeray के साथ या Eknath Shinde के साथ। तो इस खबर की चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। अपने आप में बहुत ही दिलचस्प खेल है।
रातों रात खेल पलट गया। यानी कि Devendra Fadnavis मन बनाए हुए थे कि वो मुख्यमंत्री बनेंगे। उन्होंने यहां तक कि तीन लोगों को दिल्ली भी भेज दिया था कि भाई आप Amit Shah को मनाइए मंत्री बनने के लिए, और वो वो सब तमाम चीजें।
मंत्री बनाने।
और ये भी खबर आ रही है जब उन्हें बताया गया था कि भैया आप डेप्यूटी सीएम बन जाइए तो उनकी आंखों में आंसू आ गए थे। तो एक तीर से दो शिकार यहां पर Amit Shah ने किए हैं, Shiv Sena को खत्म करने की राह और Devendra Fadnavis को साइड करने।
और इसमें देखिए बहुत सारे एंगल हैं इस इस पूरे ऑपरेशन में, और निश्चित रूप से इसको माना जाता है कि Amit Shah जी का ये ये ऑपरेशन था, वही उसके सदर थे, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म
लेकिन Shiv Sena को ख़त्म करना तो ये बहुत पहले से इन लोगों ने तय किया था, क्योंकि जिस तरह से Uddhav Thackeray अड़ गए कि हरगिज हम आपकी गुलामी बर्दाश्त नहीं करेंगे, उन्होंने शब्द यूज किया था गुलामी, बहुत हो गया, आपने मुख्यमंत्री का वादा किया था, आप नहीं हमारे साथ आ रहे हैं, हम आपके साथ कभी नहीं आएंगे।
हम्म हम्म हम्म
इसके अलावा उनकी राजनीति में भी शिफ्ट एक दिखाई देने लगा, एक लिबरल अप्रोच, खासकर आदित्य ठाकरे, Uddhav Thackeray, दोनों अपने जो बाल ठाकरे साहब थे उनके दौर से अलग दिखने लगे।
हम्म
इसमें एक बहुत महत्वपूर्ण बात यह थी कि ऐसे समय ऑपरेशन को अंजाम दिया गया जब चार एक महीने रह गए हैं मुंबई नगर पालिका के इलेक्शन, और आप जानते हैं कि जो बंबई का म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है वो एशिया का सबसे बड़ा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन है, जिसका
हम्म करीब पचास हजार करोड़ तो उसका अच्छा हाँ।
छत्तीस हजार एग्जैक्टली छत्तीस हजार करोड़ उसका बजट है।
हम्म
और इसी बजट इसी इसी कॉरपोरेशन के लिए दरअसल ये आप ये ऑपरेशन को अंजाम इतने पहले दिया गया, वरना थोड़ा और वक्त लगता।
वो उसका त्वरित कारण है, मगर हम सब जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं उग्र हिंदुत्व का चेहरा बनना चाहती है। मैं आपसे जानना चाहता हूं यह भाषा कि ऐसे में Uddhav Thackeray के पास क्या विकल्प रह जाते हैं, और मैं आपसे इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि देखिए एक तरफ बाला साहब ठाकरे की विरासत है और उस विरासत पर जो कब्जा करेगा वही सही शिवसैनिक होगा।
और उस विरासत पर जो कब्जा।
Eknath Shinde ने कम से कम विधायकों के तर्ज पर जो है सफलता हासिल कर ली, वो हम सब जानते हैं। मगर हम ये भी जानते हैं कि Eknath Shinde के अलावा भाषा दो या तीन ऐसे विधायक हैं जो अपने दम पर चुनकर आ सकते हैं, बाकी सबको कार्यकर्ताओं की जरूरत है। और अभी जमीनी स्तर पर चाहे पार्षद हो चाहे कार्यकर्ता हो, वो अब भी Uddhav Thackeray के पास है। तो Uddhav Thackeray के पास विकल्प क्या है? अग्रेसिव रहना या क्या?
देखिए, Uddhav Thackeray के पास सिर्फ और सिर्फ एक विकल्प है, जिसके लिए, जिसका रुख उन्होंने उसी समय कर लिया जब Eknath Shinde लग गया कि वो टूट के चले गए हैं, और वह रुख ये है कि वह अपने घर को ठीक करें, शिव सैनिकों के पास जाएं, Maharastra की जनता के पास जाएं। और ये कदम उन्होंने, मुझे लगता है कि उन्होंने भाग लिया और चतुराई से, जिस तरह से उन्होंने एक बहुत डिसेंट पॉलिटिकल बिहेवियर किया कि आप घर छोड़ देते हैं, सीएम के घर से वापस जाते हैं, तो Uddhav Thackeray के लिए सिर्फ एक रास्ता है कि वह वापस Maharastra की जनता के पास जाएं, क्योंकि जिस तरह से ये पूरी सरकार बनी है, एक निगेटिव ओपिनियन इस सरकार के बारे में, आपने भी बात की होगी, मैंने भी बात की है, उर्मिलेश जी ने भी बात की है, लोगों के भीतर है कि ये जो तमाम लोग गए हैं, और खास तौर से आपको याद मैं यहाँ दिला दूं कि जिस तरह से वहां पे डांस करते हुए उन्होंने वीडियो वायरल किया था, जो विधायक गए हैं शिंदे के साथ, तो उससे ये ओपिनियन गया है कि ये सारे लोग खरीद फरोख्त करके गए हैं, काम नहीं करेंगे, बहुत लूट खसोट होगी।
जी जी।
तो उसमें अपने पैर जमीन पर अंदर गहरे धंसाकर अगर Uddhav Thackeray इस संकट से ऊपर आते हैं तभी शायद उनका पॉलिटिकल अस्तित्व बचा रहेगा, नहीं तो भाजपा ने जो ऑपरेशन किया है, जिस तरह से ऑपरेशन लोटस ये हुआ है, ऑपरेशन ईडी ये हुआ है, उसमें बहुत साफ है कि वह चाहते हैं कि सिर्फ हिंदुत्व का एक चेहरा भारतीय जनता पार्टी, Shiv Sena गायब हो जाएगी।
जी भाषा जी भाषा। जी जी।
हम आप सब जानते हैं कितने दिन तक Eknath Shinde रहने वाले हैं वहां पर, इससे लेकर किसी को कोई दुविधा नहीं है, सब जानते हैं वह एक टेम्परेरी अरेंजमेंट है।
जी भाषा जी भाषा।
टेम्परेरी अरेंजमेंट तब तक है जब तक वो नीचे तक आ, मामला सेटल ना कर दे, बीएमसी का चुनाव ना हो जाए। बीएमसी चुनाव के बाद सौ फीसदी मान के चलना चाहिए कि बहुत बड़ा उठल उठापटक दोबारा Maharastra की राजनीति में।
चलिए, हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि इस वक्त कम से कम आधा दर्जन ऐसे विधायक हैं जो Eknath Shinde के साथ हैं और उन पर ईडी के सक्रिय केसेस थे। उनमें से कई लोग निजी तौर पर बातचीत में कह रहे हैं कि कम से कम अब हम रात को चैन की नींद सो पाते हैं, ईडी का ऐसा खौफ था। बहुत बहुत शुक्रिया भाषा आपका और उर्मिलेश जी आपका भी इस चर्चा में शरीक होने के लिए। तो इंडिया की बात में बस इतना ही, अगले हफ्ते फिर से होगी आपसे मुलाकात। नमस्कार।